Hello everyone, I Deepika Solanki going to revise you the syllabus of your exam. So let us start. आज हम Exam Revision करने जा रहे हैं अपने सब्जेक्ट English का। मैं आपको बता दूं कि आपको कहां-कहां से रिवीजन करना है, कौन सी चीज़ आपको कौन से पेज नंबर पर मिलेगी, आप उसे अच्छे से रिवाइज करें और उसे लर्न करें, ठीक है। आर्टिकल्स आएंगे आपको, आर्टिकल्स आपको ऑलरेडी समझाए जा चुके हैं। ए, एन एंड the क्या होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं। आपको इसकी वीडियो लिंक भेजी गई थी, आपने बहुत अच्छे से समझे भी थे। और ये आपकी बुक के, English बुक के पेज नंबर 49 पर पूरा पेज है जिसमें ग्रामर पार्ट में आर्टिकल्स को डिफाइन किया गया है, उसके एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। यदि आपको आर्टिकल्स का रिवीजन करना है तो आप पेज नंबर 49 जैसे ही ओपन करेंगे आपको पूरा रिवीजन वहाँ पर मिल जाएगा। आप उसे लर्न करें और अपनी कॉपी में राइट करें। सेकेंड क्वेश्चन होगा वन और मैनी। वहाँ पर पेज नंबर 40 पर आपकी English बुक के पेज नंबर 40 पर वन एंड मैनी के नाम से आपको सिंगुलर प्लूरल मिलेंगे। हम उसे सिंगुलर प्लूरल भी कह सकते हैं या वन मैनी भी कह सकते हैं। तो आप पेज नंबर 40 जैसे ही ओपन करेंगे, आप अभी ओपन करें तो आपको दिखाई देगा कि वहाँ पर वन मैनी के नाम से पूरा के पूरा एक पेज है, पेज नंबर 40। आप उसे लर्न करें, उसके बाद उसे राइट करें, रिवाइज करें और ये आपका रिवीजन होगा। मतलब ये जो English के पेपर में जो जो चीज़ें आने वाली हैं उससे रिलेटेड चीज़ें मैं आपको समझा रही हूँ, इसका रिवीजन ज़रूर करें। रीअरेंज सेंटेंसेस, आपको एग्ज़ाम पेपर में रीअरेंज सेंटेंसेस भी होंगे। मतलब एक सेंटेंस गिवन होगा और वो आगे पीछे होगा, करेक्ट फॉर्म में नहीं होगा। आपको उसे क्या करना होगा, रीअरेंज करना होगा, सही सेंसफुल सेंटेंस बनाना होगा, मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना होगा। तो ये सेंटेंसेस आपको एग्जाम्पल के लिए मैं बता दूं कहाँ मिलेंगे, तो पेज नंबर 30 का question number A, page number 30 का क्वेश्चन नंबर ए आपको दिखाई देगा, वो होगा रीअरेंज सेंटेंसेस का। और ऐसा नहीं है कि वो चार क्वेश्चन दिए हैं तो वो चारों के चारों वही की वही आ जाएंगे, उस टाइप के सेंटेंसेस होंगे, आपको उसकी प्रैक्टिस करना है। आपको ऑलरेडी आते हैं, मैंने सिखाए भी हैं कि सेंटेंसेस को अरेंज कैसे करते हैं। तो पहले हम ढूंढते हैं सेंटेंस में कि सब्जेक्ट कहाँ है, उस सेंटेंस में वर्क कौन कर रहा है, फिर हम ढूंढते हैं कि उसमें वर्ब कौन सी है, एक्शन वर्ड कौन सा है, फिर हम उसमें देखते हैं कि ऑब्जेक्ट क्या है। ऐसा मैंने आपको समझा चुकी हूँ उस पेज का, जब मैंने वीडियो लिंक भेजा था आपको तो आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आ गया था कि रीअरेंज सेंटेंसेस को कैसे किया जाता है। आप जब उस पेज को ओपन करेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है आपके पेपर में मिसिंग लेटर्स का। मिसिंग लेटर्स मीन्स क्या होता है कि आपको जैसे मैंने लिखा एफ एल और एक लेटर मिस कर दिया, वहाँ पर आपके पास ऑप्शन होंगे आई, वाई, ओ, इनमें से कोई एक लेटर यहाँ पर राइट करना है। तो आप क्या राइट करेंगे और मीनिंगफुल सेंटेंस बनेगा, मीनिंगफुल वर्ड बनेगा, तो वो होगा वाई। तो क्या हो जाएगा हमारा एफ एल वाई। ऐसे मिसिंग लेटर्स आपको पेज नंबर 29 के क्वेश्चन नंबर ए में मिलेंगे, पेज नंबर 43 के क्वेश्चन नंबर बी में मिलेंगे। आप इसे जब पेज ओपन करके देखेंगे तो आपको वहाँ पर मिसिंग लेटर्स के क्वेश्चन मिल जाएंगे। आप ज़रूर अभी ओपन कीजिए और चेक कीजिए, उनकी प्रैक्टिस कीजिए। Fill in the blanks. Fill in the blanks में यहाँ पर आपको अपनी बुक के फिल इन the blanks भी आ सकते हैं और साथ ही साथ एक बेसिक चीज़ें, जैसा कि मैं कहूँ कि we brush our fill in the blank daily, तो हम क्या ब्रश करते हैं? टिथ। इस टाइप के फिल इन the blanks भी आ सकते हैं जो बहुत ही ईजी होंगे और आप आसानी से समझ जाए, समझ जाएंगे। ऐसे ही मैच the column आपकी बुक के भी हो सकते हैं या फिर जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं वो भी आपको मैच the column में मिल जाएंगे। मतलब जब आप उसे एक बार पढ़ेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। कोई भी चीज़ आउट ऑफ the syllabus नहीं है, सारी की सारी चीज़ें आपकी बुक से ली गई है, आपको समझाई हुई चीज़ें दी हैं, तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप अच्छे से जितनी चीज़ें बताई गई हैं रिवाइज़ करें। ग्रामर पार्ट में आपको इंडेफिनिट टेंस दिया गया है, जो आपको दो दो या तीन तीन बार उसकी वीडियो लिंक सेंड कर चुके हैं। इंडेफिनिट टेंस कौन कौन से होंगे तो मैं आपको बता दूं, प्रेजेंट टेंस होगा, पास्ट टेंस होगा और फ्यूचर टेंस होगा। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है और इसकी प्रैक्टिस के साथ साथ आपको क्या करना है, इसके सेंटेंसेस फॉर्म करना है। कैसे करेंगे, जैसे मैं आपको बता दूं एग्जाम्पल के लिए फ्यूचर टेंस का, फ्यूचर इंडेफिनिट का एक एग्जाम्पल लेते हैं कि वह खाना खाएगा। वह मतलब ही, खाएगा मतलब फ्यूचर इंडेफिनिट है इसलिए विल का यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, he will. खाएगा मतलब ईट, he will eat, क्या खाएगा, खाना, he will eat food. ये आपको गिवन है, मतलब आपको हिंदी में दिया है, आपको उसका नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है। तो कैसे बनाएंगे आप, पहला आपने बना लिया affirmative, he will eat food. अब नेगेटिव बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, he will not eat food. Interrogative में क्या हो जाएगा, विल आगे आ जाएगा, will he eat food. वहीं आप इंट्रोगेटिव नेगेटिव जब बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, he sorry will he not eat food. Okay, तो ये हमारे इंडेफिनिट टेंस इस टाइप से रहेंगे। यदि आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो मुझे विश्वास है कि आपका एक भी पॉइंट गलत नहीं जाएगा। लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा question and answer of book. आपको ऑलरेडी रिवीजन के टाइम पे, वीडियो लिंक के टाइम पे ये सारी चीज़ें दी गई हैं, तो आप क्या करेंगे, आप अपनी बुक से, अपनी फेयर कॉपी से आपने जो क्वेश्चन आंसर राइट किए हैं, आपको जो आंसर की दी गई थी उससे आपने आंसर्स लिखे थे, आपको वीडियो के थ्रू मैंने आंसर्स बताए भी थे, आप वहाँ से उन क्वेश्चंस के आंसर्स को पढ़ेंगे, लर्न करेंगे, रिवाइज करेंगे, ठीक है। आप खुद का टेस्ट लेंगे, देखेंगे कि आप बिना देखे क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। जितने भी क्वेश्चंस आपको, जितने भी पेज नंबर गिवन है, आप उनका टेस्ट अपने मदर फादर के सामने ज़रूर दें। यदि आपको इसके बाद भी कोई डाउट है तो आप मुझसे पर्सनली या ग्रुप पर क्वेश्चन कर सकते हैं और मैं आपको रिप्लाई करके बताऊंगी, आपके डाउट्स को क्लियर करूंगी। Okay, so have a nice day to all and best of best of luck.